बिल्कुल Danedar halwa कैसे बनाते हैं, एकदम करेक्ट मेजरमेंट और एकदम परफेक्ट आपका एकदम Danedar halwa बनके तैयार होगा। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, एक एक दाना आपको बहुत अच्छी तरह से दिखाई दे रहा है। तो वैसे ही आपका हलवा बनने वाला है। बिल्कुल अष्टमी और नवमी का जो भोग आप माता को लगाते हैं, बाहर जैसा आप हलवा खाते हैं, बिल्कुल घर में वैसे ही हलवा बनेगा अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से बनाएंगे तो। तो ये देखिए हलवा कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। तो चलिए बनाना इसको शुरू करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा आपका Sushma ki Rasoi में स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ मैंने लिया है एक कप सूजी, एक कप लिया है देसी घी, हाफ कप मैंने यहाँ पे चीनी लिया है। तो ये सारे मेजरमेंट मैंने एक ही कटोरी से लिया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो सबसे पहले चीनी की हम यहाँ पे चाशनी बनाएंगे। तो यहाँ मैंने जो चीनी है वो डाल दी है एक भगोने में। उसी के साथ अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो कप पानी डाल रही हूँ। उसी कटोरी से मैं दो कटोरी पानी डाल रही हूँ। तो अब यहाँ पे हम इसको चीनी को मेल्ट कर लेंगे। हमें यहाँ पे एक या दो तार की चाशनी नहीं चाहिए, बस चीनी को मेल्ट करना है। तो आपको अच्छे से समझ में आ पाए तो इसीलिए मैंने यहाँ पे घर की कटोरी ली है। तो आप भी यहाँ पे कोई भी आप एक कटोरी सेट कर लें, उसी सारे मेजर लें, तो आपके जो हलवा है बहुत ही बढ़िया बनके एकदम दानेदार बनके तैयार होगा। तो बस यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे आप चीनी को यहाँ पे देखिए मेल्ट कर लें। तो बॉईल आ चुका है और चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो गई है, तो चाशनी तैयार है। अब यहाँ पे मैं कढ़ाई में डाल दूँगी देसी घी, जितना हमने लिया था तो सारा जो देसी घी मैंने इसमें डाल दिया है। थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं। तो यहाँ पे घी गर्म हो गया है। अब जो सूजी थी वो सारी मैं इसमें डाल दूँगी और बस अब इसको लो फ्लेम पे हमें अच्छे से भुनना है जब तक इसका कलर ना चेंज हो जाए और एक अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। तो आपको लगातार चलाते हुए इसको भुनना है। अगर आप छोड़ देंगे तो ये नीचे से चिपक जाएगा और जल जाएगा। तो यहाँ पे आपको लगातार अच्छे से इसको भुनना है भी। देखिए मैं चलाते हुए इसको भून रही हूँ और कुछ ही देर में इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो ये काम आप मीडियम फ्लेम पे करें। तो ये देखिए बहुत जल्दी ये हलवा बनके तैयार होता है और आप देख सकते हैं कलर देखिए चेंज हो गया है और एकदम दाना इसका दिखाई दे रहा है बिल्कुल। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने इसको देखिए अच्छे से भून लिया है। बस इससे ज़्यादा मैं और नहीं भूनूंगी। अगर ज़्यादा मैं भून लूँगी तो ये जो है जल जाएगा और वो अच्छा नहीं लगेगा। तो बस इसी तरीके से यहाँ मैंने इसको अच्छे से भून लिया है। अब इसमें जो हमने चाशनी बना के रखी थी वो मैं डालूंगी, धीरे धीरे डालेंगे क्योंकि जैसे ही आप इसमें डालेंगे तो जो है ये बॉयल जो है ऊपर आएगा, बबल्स ऊपर आने लगेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें और यहाँ देखिए और अच्छे से मिक्स कर लें। फ्लेम को मैंने यहाँ पे अभी लो पे रखा हुआ है बिल्कुल, तो अच्छे से इसको मिक्स कर लें।
और मिक्स करने के बाद देखें कि आपको पानी अगर ज़्यादा लग रहा है ज़रूरत तो आप फिर डालें। तो यहाँ मैंने जो है सारा पानी इसमें डाल दिया है और अच्छे से मिक्स करते हुए इसको बस अब मीडियम फ्लेम पे ही गाढ़ा कर लेंगे। तो बस इसको देखिए ये तुरंत ही हो जाएगा। और हाफ मैंने टीस्पून यहाँ पे लिया हुआ है इलायची का पाउडर। तो बस अच्छे से इसको मिक्स कर लें और अब ये तुरंत ही गाढ़ा हो जाएगा बस मिलाते हुए। और यहाँ पे जो ये हलवा है बनके तैयार है, आप देख सकते हैं एक एक दाना इसका दिखाई दे रहा है और कितना बढ़िया कलर आया है। तो यहाँ कुछ मैंने बादाम ले लिए हैं इस तरह से स्लाइसेस में कटे हुए, तो थोड़ा सा मैं डाल लेती हूँ, थोड़ा सा गार्निश के लिए रख लेती हूँ। और इसी तरीके से यहाँ पे मैंने काजू लिया है, तो बस सेम चीज़ यहाँ पे भी मैंने करनी है, थोड़ा सा रख लेना है गार्निश के लिए। और बस इसको थोड़ा सा आधे सेकंड के लिए मिक्स कर लें अच्छे से। और हलवा जो है देखिए बनके तैयार है, आप देख सकते हैं साइड में आपको घी दिखाई दे रहा होगा। तो ये बिल्कुल जो है बनके तैयार है, एकदम जैसे आप बाहर खाते हैं भंडारे में बिल्कुल वैसा हलवा बनके तैयार हुआ है, देखने से ही आपको लग रहा है। तो बस इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है ताकि जो ड्राई फ्रूट है वो भी इसमें थोड़े से पक जाएँ। तो बस अब यहाँ पे हलवा जो है बनके तैयार है, आप देख सकते हैं। ये देखिए कितना इसमें घी जो है वो दिखाई दे रहा है। तो घी डालने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें, घी अगर नहीं डालेंगे तो हलवा जो है वो अच्छा नहीं बनेगा। तो आप देख सकते हैं साइडों में भी जो है घी कितना आपको अच्छे से दिखाई दे रहा है। और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ पास से, एक एक दाना इसका जो है कितना बढ़िया से दिखाई दे रहा है, ये देखिए। तो आपका हलवा भी बिल्कुल ऐसे ही दानेदार बनके तैयार होने वाला है।
तो चलिए सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया ये हलवा देखने में लग रहा है, उतना ही टेस्टी है। तो इस बार आप मेरे तरीके से बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ हलवा मैं देखिए सर्व कर ले रही हूँ, एकदम Danedar halwa, एकदम जैसे आप बाहर खाते हैं बिल्कुल वैसा ही हलवा है ये। तो यहाँ पे देखिए हलवा जो है सर्व हो रहा है। तो आज अष्टमी है और कल नवमी है, तो कुछ लोग अष्टमी बनाते हैं, कुछ लोग नवमी बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो हलवे को है सर्व कर लिया है। और इसी के साथ अब मैं यहाँ पे जो ड्राई फ्रूट बचा के रखे थे वो ऊपर से मैं डाल दूँगी ताकि ये देखने में भी अच्छा लगे। तो बस यहाँ पे मैंने काजू डाल दिया है, बादाम मैं डाल रही हूँ और डालेंगे इसके ऊपर थोड़ा सा पिस्ता ताकि ये देखने में थोड़ा सा कलरफुल लगे। तो बस यहाँ पे देखिए हलवा जो है बनके तैयार है। अगर कुछ वीडियो में कमी रह जाती है तो प्लीज़ मेरे को आप कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं, मैं ठीक करने की ज़रूर कोशिश करूँगी। Thank you.